अस्सलाम वालेकुम, Saliha Designer चैनल की तरफ से मैं आपको welcome करती हूँ। आज आप ईद के लिए बहुत ही प्यारा कुर्ती का डिज़ाइन बनाना सीखेंगे, तो कटिंग शुरू करते हैं। व्यूअर्स, ये अलकरम की शर्ट है, बॉर्डर वाली शर्ट है। आप सिंपल शर्ट पर भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। दो तरह की हमने लेस ली है। ये चौड़ी लेस हमने चार गज़ ली है, इसकी चौड़ाई सवा इंच है, यानी कि एक इंच और टू पॉइंट। और ये देखें, ये सेंटर लेस है जो हम बॉर्डर में एडजस्ट करेंगे। सबसे पहले हमने इस बॉर्डर को अलग कर लिया है और जितना फैब्रिक हमारे पास बचा है इसे हम इस तरह डबल कर लेंगे। ये आप देख रहे हैं, कपड़े को हमने लंबाई में फ़ोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद जो उरेब है हम यहाँ से कटिंग कर लेंगे। कपड़े की ओपन साइड में अपनी तरफ रखूँगी ताकि कटिंग में आसानी रहे। व्यूअर्स, कुर्ती की लेंथ हमने 39 इंच तैयार करनी है। सिलाई और कटिंग का मार्जिन रखते हुए 41 इंच पर हम इसकी लेंथ को अलग करेंगे। व्यूअर्स, ये लेंथ अलग करने से पहले हमने इस बॉर्डर को यहाँ ओवरलैप करते हुए रखना है, क्योंकि हमने नीचे की साइड ये बॉर्डर भी एडजस्ट करना है। इंची टेप को इस तरह रखते हुए नीचे से जो वाइट फैब्रिक नज़र आ रहा है इसे हम कट कर लेंगे। व्यूअर्स, यहाँ से 41 इंच पर हम एक कट लगाएंगे। इस फैब्रिक को इस तरह पकड़ते हुए हम डबल करेंगे। इस तरह हमारे पास फ्रंट और बैक आ जाएगा। जहाँ यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम इसकी कटिंग कर लेंगे, इससे हम बाजू तैयार करेंगे। व्यूअर्स, ये ओपन साइड है और फोल्डेड साइड से हमने तीरे का साइज़ करना है। तीरा हमने 15 इंच तैयार करना है, तो इसका हाफ सेवन एंड हाफ इंच होगा। एक निशान हम सेवन एंड हाफ इंच पे लगाएंगे, दूसरा हम एट इंच पे सिलाई का मार्जिन रखते हुए ये निशान लगाएंगे। अब तीरे की डाउन कटिंग के लिए इंची टेप को इस तरह तिरछा रखते हुए हम एक निशान लगा लेंगे। इंची टेप को इसी निशान पर रखते हुए हम आर्म होल के लिए भी एट इंच पर निशान लगाएंगे। लाइन ड्रॉ करते हुए बॉक्स बनाएंगे और यहाँ से हम राउंड शेप देंगे। व्यूअर्स, चेस्ट हमने एटीन एंड हाफ इंच तैयार करनी है, तो इसका हाफ नाइन इंच और टू पॉइंट पर हम निशान लगाएंगे। इंची टेप को इसी निशान पर रखते हुए सिक्स एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। ये फिटिंग की गुलाई देने के लिए हमने निशान लगाया है। फिटिंग हमने सेवनटीन इंच तैयार करनी है, तो इसका हाफ एट एंड हाफ इंच पर निशान लगाना है। अब स्केल की हेल्प से इन दोनों निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद इस स्केल को हम नीचे की तरफ रखेंगे। ये देखें, जितने हमारे पास कपड़े की चौड़ाई है रखते हुए हम निशान लगा लेंगे। अब वन एंड हाफ इंच के गैप से एक और निशान लगाना है। इसी निशान पर हमने कटिंग करनी है। जो पहला निशान लगाया है वो सिलाई का निशान है। व्यूअर्स, यहाँ से कर्व शेप देने के लिए थ्री एंड हाफ इंच के गैप से निशान लगाया है और इस तरह कर्व शेप देंगे।
ये निशान हमने लगा लिए हैं। इन्हीं निशानों को फॉलो करते हुए हम कटिंग करेंगे। कटिंग और स्टिचिंग की बेहतरीन वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल Saliha Designer को ज़रूर सब्सक्राइब करें, आल पर क्लिक करें, इससे हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। बस ये कटिंग हमारी कुर्ती की हो चुकी है। अब ऊपर से भी हम डाउन कटिंग इस तरह करेंगे। इस निशान को यहाँ से कंप्लीट करते हुए चेस्ट मेजरमेंट के लिए एक कट लगाएंगे। बैक को हटाते हुए फ्रंट आर्म होल की हम एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे। व्यूअर्स, अब गले की कटिंग के लिए टू एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। चौड़ाई के लिए, डीप लेंथ के लिए हम एट एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से चौड़ाई हम हाफ इंच रखेंगे। अब इन दोनों निशानों को हमने आपस में मिलाना है और लाइन ड्रा कर लेनी है। व्यूअर्स, अब इसके बाद स्केल को नीचे की तरफ रखेंगे, वही हाफ इंच का गैप रखते हुए हमने लाइन ड्रा कर लेनी है। ये देखें, लाइन ड्रा कर ली है। अब हम कटिंग करेंगे। व्यूअर्स, यहाँ से नोक नहीं बननी चाहिए, इसे नीचे की तरफ लेके जाएंगे, वही हाफ इंच का गैप रखते हुए। व्यूअर्स, ये साइड फिटिंग से जो कपड़ा बचा है इससे हमने ओवरऑल में ये पट्टी तैयार करनी है जो यहाँ पे फिक्स करेंगे। तो इस स्ट्रिप की हमने चौड़ाई वन इंच और टू पॉइंट रखी है, आप वन इंच भी रख सकते हैं। इसे हमने जोड़ते हुए इसी से ये पट्टी तैयार कर लेनी है। अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। बाजू की कटिंग के लिए फैब्रिक को हमने फोर फोल्ड कर लिया है। आगे की तरफ फोर इंच का हमारा बॉर्डर होगा, तो बाकी हमारे पास ट्वेंटी इंच रहेगा क्योंकि हमने ट्वेंटी थ्री इंच बाजू तैयार करनी है। तो यहाँ से भी हम ट्वेंटी इंच पर निशान लगा लेंगे। एक इंच हमने सिलाई और कटिंग का मार्जिन रखा है। यहाँ से थ्री एंड हाफ इंच के गैप से निशान लगाएंगे और इस तरह तिरछी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे और कटिंग करेंगे। फ्रंट की दो लेयर्स उठाते हुए फ्रंट की हम एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे। ये साइड हमेशा कुर्ती की फ्रंट साइड से लगती है, जैसा कि हम आर्म होल की भी एक्स्ट्रा कटिंग करते हैं। अपनी मेजरमेंट के मुताबिक यहाँ से भी हम कटिंग करेंगे। व्यूअर्स, घेर पर हमने कटाव तैयार करने हैं। तो ये बुकरम की एक हमने स्ट्रिप ली है, इसकी लेंथ हमने थ्री इंच रखी है और चौड़ाई हमने घेर मेजर करते हुए उसके बराबर रखी है। इस स्ट्रिप को हमने इस तरह फोल्ड करते हुए नेल की मदद से एक करीज बिठाई है। सेंटर में एक लाइन आ गई है, उसी को फॉलो करते हुए हमने लाइन ड्रा कर ली है। और फिर ये एक कैप ली है, आप कोई भी कैप रख सकते हैं, जितना ही आपने कटाव का साइज़ रखना हो। हमने चौड़ा साइज़ रखना है। ये देखें, इसकी लेंथ और विड्थ फोर इंच है, यही रखते हुए हम कटाव ड्रा करेंगे। व्यूअर्स, ये बड़े कटाव बनाएंगे, जितना बड़ा कटाव होगा उतना ही प्यारा लगेगा।
ये देखें, एक पॉइंट का गैप रखते हुए दूसरा कटाव भी हमने बना लिया है। सेम इसी तरीके से हम बाकी कटाव भी बना चुके हैं। अब इन्हीं को फॉलो करते हुए हम कटिंग करेंगे और ये कटिंग करते हुए हमने इस फैब्रिक पर प्रेस कर लिया है। ये देखिए, हमने लाइट ब्लू फैब्रिक नीचे लगाना है। इसकी लेंथ फोर इंच रखी है। हाफ इंच आगे की तरफ से मार्जिन होगा और हाफ इंच पीछे की तरफ से। ओवरऑल में जो हमने स्ट्रिप लगानी है तो इसके लिए भी देखिए हमने इसे प्रेस कर लिया है। इस पट्टी की हमने चौड़ाई थ्री एंड हाफ इंच रखी है। हाफ इंच मार्जिन रखते हुए हमने इस पेपर पट्टी को प्रेस किया है। इसके बाद इस तरह फोल्ड किया है, एक बार फिर पलटा है। ये देखें, फिर भी हाफ इंच हमारे पास मार्जिन है। इसे इस तरह डबल करते हुए यानी कि ऊपर की तरफ पलटते हुए इसे प्रेस करेंगे तो एक क्रीज आ चुकी है, हमने प्रेस किया हुआ है। इस तरह अंदर की तरफ डालते हुए हम यहाँ कमीज़ को अंदर रखते हुए सिलाई लगाएंगे। अब स्टिचिंग में सबसे पहले हमने शोल्डर और फिटिंग की सिलाई लगानी है। फ्रंट और बैक को इस तरह एक दूसरे के ऊपर रखते हुए शोल्डर की सिलाई लगाएंगे और फिर हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। ये शोल्डर और फिटिंग की हमने सिलाई लगा ली है। आगे की तरफ से आप देख रहे हैं यहाँ से ओपन है। पहले हमने घेर की साइड में ये सेंटर लेस लगानी है। सेंटर लेस की सीधी साइड कमीज़ की सीधी साइड के साथ अटैच है, यानी कि उल्टी साइड ऊपर की तरफ नज़र आ रही है। हाफ इंच मार्जिन रखते हुए यहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। पूरा राउंड में यानी कि जितना भी घेर है हम ये लेस लगा लेंगे। ये लेस हमने लगाते हुए इसे प्रेस भी किया है। अब फ़िलहाल आपको दिखाने के लिए इसे खोला हुआ है। इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए फैब्रिक को हमने प्रेस कर लिया है। अब इसके बाद जी हमने ये बॉर्डर अटैच करना है। बॉर्डर को भी ऊपर की तरफ से हमने फोल्ड करते हुए प्रेस कर लिया है ताकि स्टिचिंग में आसानी रहे। व्यूअर्स, ये बॉर्डर हमने अटैच कर लिया है, ये आप देख रहे हैं। अब हमने फ्रंट में ओवरऑल ये स्ट्रिप लगानी है।
इसे फोल्ड करने का तरीका मैंने आपको पहले से ही बता दिया था। ये देखिए, ये हमने प्रेस कर लिया है। अब इस फोल्ड किए हुए फैब्रिक को नीचे की तरफ रखेंगे और इस कुर्ती को अंदर की तरफ डालते हुए हम सिलाई लगाएंगे। बस इस तरह एक ही बार सिलाई लगने में नीचे वाला फैब्रिक भी ऑलरेडी फोल्ड हो जाएगा, बहुत ही इजी तरीके से और नीटनेस के साथ। अब आप ये नीचे वाला हिस्सा देख सकते हैं, ये देखें स्टिच होता हुआ आ रहा है। कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये वीडियो कैसे लगी। व्यूअर्स, ये गले वाली जगह है तो गले वाली साइड से भी वही मार्जिन हम रखेंगे हाफ इंच के गैप से। अब ये शोल्डर वाला हिस्सा है, शोल्डर वाले हिस्से के जो सिलाई होती है उसे हमने खोल लिया है नीचे की तरफ से। और ये देखें, सुई को अंदर ठहराते हुए सिलाई को हम इस तरफ टर्न करेंगे। यहाँ से भी ऐसे ही नीचे वाले फैब्रिक को भी फोल्ड कर लिया है और बहुत ही एहतियात से यहाँ से हमने सिलाई लगानी है ताकि कहीं से भी कोई चुनट ना आए।
सेम इसी तरीके से इसका बाकी हिस्सा भी हम स्टिच कर लेंगे। अब आप देख रहे हैं कहीं से भी कोई चुनट नहीं है। ये देखें, ये ओवरऑल हमने स्टिप लगा ली है। अब इस स्टिप के साथ साथ हमने ये लेस लगानी है, जो फिक्स करते हुए सिलाई लगाई थी उसी के साथ साथ हम ये लेस लगाएंगे और यहाँ तक लेस आके हम ख़त्म करेंगे। फोल्ड करते हुए इसे रेडी करेंगे। बस ये देखें, दोनों साइडों से हमने लेस लगा ली है, बैक साइड पर नहीं लगाई और यहाँ से हमने इसे फोल्ड करते हुए एंड किया है। अब गले की लेंथ के लिए हम एट एंड हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। गले को इस तरह ओवरलैप करते हुए रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। ये देखें, यहाँ पर हमने अपनी सिलाई ख़त्म करनी है और ये देखें ऐसे ही डबल रखते हुए स्टिप के ऊपर रखेंगे और सिलाई लगाते हुए आएंगे। बस ये सिलाई हम नीचे की तरफ से स्टार्ट करेंगे। ये मैं आपको रख के दिखा रही हूँ। चौक हमने नाइन इंच के गैप से तैयार करना है। नीचे से हम हल्का सा ओपन रखेंगे। ये निशान हमने लगा लिया है। अब पहले इस ओवरलैप वाली स्टिप के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे जहाँ तक हमने निशान लगाया था। सिलाई को हटाएंगे। अब दूसरे पार्ट को इसी के ऊपर नीचे रखते हुए इसे बराबर करेंगे। ये देखें, दोनों बॉर्डर को देखना है बिल्कुल बराबर करते हुए जहाँ पर हमने सिलाई का स्टॉप किया था वहाँ से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। ये देखें, ऊपर रखते हुए हल्का सा अब आगे हमने सेट करते हुए जाना है। ये आप देख रहे हैं, यहाँ तक हमने अपने गले को फिक्स करना है। कटिंग और स्टिचिंग की बेहतरीन वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल Saliha Designer को सब्सक्राइब करें। किनारे की सिलाई लगाते हुए यहाँ पर हम अपनी सिलाई का एंड करेंगे। बस अब हमने घेर पर कटाव बनाने हैं। ये देखें, थोड़ा सा फैब्रिक एक्स्ट्रा रखेंगे ताकि इजीली ये फोल्ड हो जाए और यहाँ से हम कटाव बनाना स्टार्ट करेंगे। आपने एंड से भी ज़रूर देखना है कि हमने दूसरी साइड से इन कटाव का एंड कैसे करना है। ये देखें, कटाव के बिल्कुल साथ साथ हम सिलाई लगाएंगे। सेम इसी तरीके से हम बाकी कटाव भी तैयार कर लेंगे। व्यूअर्स, ये कटाव हमने तैयार कर लिए हैं। अब दूसरे पार्ट का एंड है। तकरीबन एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर लिए है। अब ये देखें, यहाँ से बिल्कुल सीधी सिलाई लेकर आनी है, कटाव नहीं बनाना। ये आप देख रहे हैं। अब यहाँ से कट करेंगे और इसे पलट लेंगे। सेम इसी तरीके से बाकी कटाव को भी हम कट करते हुए पलटेंगे। ये देखें, इस तरह से पलट लेना है। यहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे अंदर की तरफ डालते हुए हम फोल्ड कर लेंगे। बहुत ही नीट तरीके से हमारे कटाव तैयार होंगे। ये देखिए, यहाँ से सीधा है, दूसरे साइड से यहाँ कटाव है। अब आप घेर की फाइनल लुक देखें, नीचे से यहाँ से हैंड स्टिच कर लेंगे। और ये देखें, कटाव वाला फैब्रिक भी हमने प्रेस कर लिया है, इसे हम हैंड स्टिच कर लेंगे।
और ये बाजू भी हमने इस तरह से रेडी किए हैं। अब मैं आपको ये फ़्रॉक कंप्लीट करके दिखाऊंगी। ये देखें जी, बहुत ही प्यारी हमारी ये कुर्ती तैयार हो चुकी है। सेंटर में हमने कुछ नहीं लगाना क्योंकि ये ऐसे ही बहुत यूनिक लग रही है। अगर आप सेंटर में बटन लगाना चाहें तो वो आपकी अपनी चॉइस है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें, मेरे चैनल Saliha Designer को सब्सक्राइब करते हुए आल पर क्लिक करें। इससे हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। अल्लाह हाफिज़।